Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम U P H E S C के पाठ्यक्रम में संकलित इकाई नौ कहानी के अंतर्गत ताई कहानी के परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं इस कहानी के महत्वपूर्ण बिंदुओं को।
विश्वंभरनाथ शर्मा कौशिक प्रेमचंद परंपरा के ख्याति प्राप्त कहानीकार थे। प्रेमचंद के समान साहित्य में कौशिक का दृष्टिकोण भी आदर्शोन्मुख यथार्थवाद था। कौशिक का जन्म 1899 में पंजाब के अम्बाला नामक नगर में हुआ था। इनकी अधिकांश कहानियाँ चरित्र प्रधान हैं। इन कहानियों के पात्रों में चरित्र निर्माण में लेखक ने मनोविज्ञान का सहारा लिया है और सुधारवादी मनोवृत्तियों से परिचालित होने के कारण उन्हें अंत में दानव से देवता बना दिया है। आगे देखते हैं। कौशिक जी की कहानियों में पारिवारिक जीवन की समस्याओं और उनके समाधान का सफल प्रयास हुआ है। उनकी कहानियों में पात्र हमारे यथार्थ जीवन के जीते जागते लोग हैं जो सामाजिक चेतना से अनुप्राणित तथा प्रेरणादायी हैं। इनका प्रथम कहानी संग्रह रक्षाबंधन सन 1913 में प्रकाशित हुआ था। इनकी कहानियाँ अपनी मूल संवेदना को पूर्ण मार्मिकता के साथ प्रकट करती है। इनका निधन सन 1945 में हुआ। आगे देखते हैं, इनकी कृतियों को देखते हैं। रक्षाबंधन, इसके अंतर्गत 24 कहानियाँ संकलित की गई है, जैसे भक्त की टेर, पत्रकार, प्रतिहिंसा, सहचर, हवा, आविष्कार, कथा, कार्यकुशलता, वोटर, मद, हिसाब किताब, प्रमेला, वसीकरण, कम्युनिस्ट सभा, वैषम्य, भक्षक रक्षक, चलते फिरते, बाहरी होली, अवसरवाद, रक्षाबंधन, मनुष्य, स्वयंसेवक, मूछें, विजयदशमी आदि। कल्प मंदिर, चित्रशाला, प्रेम प्रतिज्ञा, मणिमाला, कल्लोल। इन संग्रहों में कौशिक की कौशिक जी की 300 से अधिक कहानियाँ संग्रहित हैं। आइए देखते हैं इस कहानी के पात्र को। बाबू रामजी दास, ताऊ जी मुख्य पात्र, रामेश्वरी ताई मुख्य पात्र, कहानी की केंद्रीय पात्र। कृष्णदास बाबू रामजी दास का छोटा भाई, मनोहर का पिता। आगे देखते हैं। मनोहर पाँच वर्षीय बालक मुख्य पात्र। चुन्नी मनोहर की बहन दो वर्ष की है। कहानी कुल चार खंडों में विभाजित है। आगे देखते हैं।
इस कहानी के उद्देश्य को देखते हैं। मध्यवर्गीय परिवार की कहानी का चित्रण इस कहानी में किया गया है। इस कहानी में संतानहीन माता की मनोदशा का वर्णन है। ताई के हृदय परिवर्तन की कहानी है। मनुष्य जब तक किसी वस्तु को अपना नहीं मानता तब तक वह अप्रिय लगती है, परंतु जब वह उस वस्तु को अपना मान लेता है तो वह प्रिय हो जाती है। इस भाव का चित्रण कहानी में किया गया है। इसमें प्रेम द्वारा घृणा को जीतना दिखाया गया है। ताई कहानी की विषय वस्तु भारतीय मध्यवर्ती परिवार की समस्याएं हैं। रामेश्वरी एवं बाबू साहब हमारे समाज के मध्यवर्गीय संपन्न लोगों के प्रतिनिधि हैं। प्रायः यह देखा जाता है कि जो परिवार थोड़ा संपन्न होता है उसके मालिक निसंतान होते हैं। वंश परंपरा को चलाने वाला कोई नहीं होता तथा वंश की संपत्ति व्यर्थ ही पड़ी नजर आती है। ताई कहानी में रामेश्वरी देवी की मनोवैज्ञानिक जटिलताओं एवं उसके हेतुओं का निर्वाह बड़ी खूबी के साथ हुआ है। उदाहरण के लिए, जब दोनों बच्चे छत पर खेलते हुए पहुंचते हैं और वह चुन्नी खिलखिलाती हुई दौड़कर रामेश्वरी की गोद में जा गिरती है तो रामेश्वरी उस समय सारा द्वेष भूल गई। उन्होंने दोनों को उसी प्रकार हृदय से लगा लिया जिस प्रकार वह मनुष्य लगाता हो जो बच्चों के लिए तरस रहा है। इस समय यदि कोई अपरिचित मनुष्य उन्हें देखता तो उसे यही विश्वास होता कि रामेश्वरी ही उन बच्चों की माता है। इस स्थल पर नारी हृदय का विराट एवं भव्य स्वरूप कौशिक जी ने उपस्थित किया है। यहाँ नारी हृदय का संतान के लिए विकल होने का चित्र भी अत्यंत मार्मिक है, किंतु सहसा उसी समय किसी के आने की आहट पाकर बच्चों बच्चों की माता वहाँ से उठकर चली गई। इधर रामेश्वरी की नींद से नींद सी टूटी। पति को बच्चों में मग्न होते देखकर उनकी भवें तन गई। बच्चों के प्रति फिर वही घृणा और द्वेष का भाव जग उठा। आगे देखते हैं, ध्यान देने की बात यह भी है कि रामेश्वरी के चरित्र प्रधान परिवर्तन में कितनी शीघ्रता की गई है। क्या पूर्वार्ध अर्थात कहानी की नींव जितनी मजबूत या दृढ़ है उतना ही मजबूत और दृढ़ कहानी में चरित्र परिवर्तन है। सहसा चरित्र परिवर्तन कराकर कहानी का सौंदर्य ही नष्ट कर दिया गया है। रामेश्वरी की अंतर्द्वंद के अभाव में कहानी की गांठ जैसी खुलती नहीं है, इसलिए कहानी का अंत हम पर उतना प्रभाव नहीं डालता जितना कि उसका पूर्वार्ध। ताई कहानी का प्राण है रामेश्वरी का मनोविज्ञान।
आइए देखते हैं ताई कहानी की कथावस्तु को।
यह एक बच्चे की ताई के चरित्र परिवर्तन की कहानी है, जो कि स्वयं निसंतान है। नारी में माँ बनने की लालसा पुरुष से अधिक तीव्र होती है। इस लालसा की पूर्ति न होने पर उसके अंदर कुछ कुंठाओं का पन, पनपना स्वाभाविक है, जो उसके साधारण चरित्र को भी असाधारण बना देता है। नारी में माँ बनने की लालसा के साथ साथ अपनत्व में ही सब कुछ देखने की भावना भी जागृत हो जाती है। हमारी कहानी की ताई इन्हीं दो बातों की शिकार है। कहानी का प्रारंभ बाबू रामजी दास तथा उनके पंचवर्षीय भतीजे मनोहर की बातचीत से प्रारंभ होता है। मनोहर रेलगाड़ी लेना चाहता है। बाबू रामजी दास की बातचीत से स्पष्ट पता चलता है कि वह बच्चे को बहुत प्यार करते हैं और उन्हें अपने बच्चे का अभाव नहीं खटकता। बाबू रामजी दास कपड़े की आढ़त का काम करते हैं, रुपए का लेन देन करते हैं, धन भी उनके पास पर्याप्त है। स्वभाव से बड़े बड़े सरल हैं, अपने छोटे भाई तथा उसके परिवार को अपना समझते हैं, किंतु यह सब स्थितियाँ उनकी पत्नी रामेश्वरी देवी को संतुष्ट करने के लिए पर्याप्त नहीं है। बाबू साहब तो अपने भाई की संतानों से ही संतुष्ट हैं। उन्हें यह बात सपने में भी पीड़ित नहीं करती कि उनकी मृत्यु के पश्चात उनका वंश कौन चलाएगा। किंतु रामेश्वरी देवी के पास उनके समान व्यापक दृष्टिकोण, व्यापक हृदय नहीं है। वह दिन रात निज संतान के अभाव की ज्वाला में जला करती है। फल यह होता है कि उनके स्वभाव में कटुता बढ़ने लगती है, विशेषकर जब वह देखती है कि उनके पति को उनके दुख की चिंता ही नहीं है। अन्य पतियों के समान वह संतान के लिए पूजा पाठ नहीं करवाते, साधु सन्यासियों से नहीं मिलते। इसके विपरीत अपने भाई की संतानों में मग्न रहते हैं और और वह भी आशा करते हैं कि रामेश्वरी देवी भी बच्चों पर उतनी ही स्नेह रखे। यह सब पत्नी के लिए असह्य असह्य हो जाता है और समय कुसमय वह अपना गुस्सा अपने देवर के बच्चों पर निकालती है। कहानी के प्रारंभ में ही हम देखते हैं कि मनोहर रेलगाड़ी खरीदना चाहता है। बाबू साहब के पूछने पर कि रेलगाड़ी पर अपनी ताई को ले जाएगा, वह स्पष्ट मना कर देता है कि ताई उसे प्यार नहीं करती, वह नहीं ले जाएगा। बाबू साहब मनोहर को बड़े स्नेह से पत्नी के पास ले जाते हैं और कहते हैं कि वह उसे प्यार कर ले तो मनोहर गाड़ी पर बिठाएगा। किंतु पत्नी के लिए यह छोटा सा मजाक भी असह्य है और वह बच्चे को गोद से इस तरह झटक देती है कि बच्चे के हृदय तल पर चोट पहुंची और बाबू साहब को तो बुरा लगा ही।
रामेश्वरी देवी के मस्तिष्क में केवल यही बात घूमती है कि पराये धन से कहीं घर भरता है। इन सब बातों के बावजूद रामेश्वरी देवी कभी कभी मनोहर तथा उसकी बहन को खूब प्यार करती है। वास्तव में उनके अंदर भी एक प्रेममय माँ का हृदय है, जो अपनत्व के अभाव में अपने को अंदर ही रखता है, किंतु कभी कभी यह स्वाभाविक इच्छा बाहर झलक उठती है। अनजाने में ही वह बच्चों को प्यार करने लगती है, किंतु जैसे ही उन्हें भान होता है कि ये बच्चे तो उसके नहीं हैं, वह फिर उग्र रूप धारण कर लेती है। कहानी की घटनाएं इसके इन्हीं दोनों रूपों को चित्रित करती हैं। बाबू रामजी दास हैरत में हैं कि आखिर उनकी पत्नी किस स्वभाव की है। एक दिन की बात है, रामेश्वरी देवी अपनी छत पर शाम को टहल रही थी, अपने भाग्य को कोस रही थी। उसी समय मनोहर वहां आ गया। उसे देखकर उनका दुख और भी तीव्र हो गया। मनोहर आकाश में उड़ती रंग बिरंगी पतंगों को देखने में व्यस्त हो गया और सोचने लगा, एक पतंग उसकी छत पर भी गिरे तो बड़ा अच्छा हो। देर तक उसने प्रतीक्षा प्रतीक्षा की, किंतु जब पतंग नहीं गिरी तो वह अपनी ताई के पास पतंग मंगाने की विनती लेकर गया। ताई तो कूढ़ी बैठी थी। उसने निर्दयता से झिझक झिड़क दिया। बालक का क्रीड़ा प्रिय हृदय नहीं माना। वह फिर कहने लगा, ताई पतंग मंगा दो, हम भी उड़ावेंगे। बालक की कोमल विनती ने ताई के हृदय को हिलाया, किंतु वह अपने को स्थिर बनाए रही। इसी बीच बालक का धैर्य टूट गया और उसने कहा, तुम हमें पतंग नहीं मंगा दोगी तो ताऊ जी से कहकर ताऊ जी से कहकर तुम्हें पिटवाएंगे। इस कथन ने ताई के तनिक पसीजे हृदय को फिर ज्यों का त्यों कर दिया। इसी बीच एक पतंग कटा और छज्जे पर से होता हुआ आंगन में गिर पड़ा। मनोहर प्रसन्नता और उत्साह से एक पैर छज्जे के मुंडेरे पे और रखकर नीचे झांकने लगा। आंगन में पतंग देखकर उसने सोचा कि जल्दी से सीढ़ी से उतरकर वह पतंग ले लेगा। इसी जल्दबाजी इसी जल्दबाजी में जब वह लौटने लगा तो उसका पैर छज्जे से पर से फिसल गया। संयोगवश छज्जे का मुंडेरा उसके हाथों में आ गया। वह ताई की ओर करुण दृष्टि डालकर चिल्लाया, किंतु ताई के मन के पाप के कारण वह बचा न सकी। देखते देखते मनोहर नीचे गिरने लगा। अब उसकी अव, अवस्था देखकर रामेश्वरी देवी का कलेजा मुंह को आ गया और उन्होंने उसे बचाने को हाथ बढ़ाया, किंतु व्यर्थ। मनोहर नीचे गिर पड़ा और रामेश्वरी देवी चीख कर छज्जे पर गिर पड़ी।
एक सप्ताह तक वह बुखार में बेहाल पड़ी रही। बेहोशी में वह चिल्लाती रहे, देखो देखो, वह गिरा जा रहा है, उसे बचाओ, दौड़ो, मेरे मनोहर को बचाओ। कभी चिल्लाती, बेटा मनोहर, मैंने तुझे नहीं बचाया। हाँ हाँ, चाहती तो बचा सकती थी, मैंने देर कर दी। मनोहर की टांग उखड़ गई थी, वह ठीक हो गई, किंतु रामेश्वरी देवी कई दिनों तक पड़ी रही। जब वह ठीक हुई तो उन्होंने मनोहर को बुलाकर छाती से लगा लिया और खूब रोई, मानो अपनी करनी का पश्चाताप कर रही हो। इस घटना के पश्चात रामेश्वरी देवी एकदम बदल गई। अब मनोहर तथा उसकी बहन उसकी आंख के कांटे के बदले उसकी आंख की पुतली हो गए। आइए देखते हैं अब इस कहानी के महत्वपूर्ण पंक्तियों को। बाबू साहब कुछ देर चुप रहकर बोले, यदि अपना सगा भतीजा भी पराया धन कहा जा सकता है तो फिर मैं नहीं समझता कि अपना धन किसे कहेंगे। अगली पंक्ति, पूजा पाठ व्रत सब ढकोसला ढकोसला है, जो वस्तु भाग्य में नहीं वह पूजा पाठ से कभी प्राप्त नहीं हो सकती, मेरे तो यह अटल विश्वास है। और अगली पंक्ति, बाबू साहब हंसकर बोले, तुम्हारी जैसी सीधी स्त्री भी क्या कहूँ, तुम इन ज्योतिषियों की बात पर विश्वास करती हो जो दुनिया भर के झूठे और धूर्त हैं, झूठ बोलने की रोटियां खाते हैं। अगली पंक्ति, रामेश्वरी तुनक कर बोली, तुम्हें तो संसार झूठा ही दिखाई पड़ता है, ये पोथी पुराण भी सब झूठे हैं, पंडित कुछ अपनी तरफ से बनाकर तो कहते नहीं हैं, शास्त्र में जो लिखा है वही भी कह वही वे कह वे भी कहते हैं, वह झूठा है तो वे भी झूठे हैं। अंग्रेजी क्या पढ़ी, अपने आगे किसी को गिनते ही नहीं, जो बातें बाप दादे के ज़माने से चली आई है उन्हें भी झूठा बताते हैं। अगली पंक्ति, रामेश्वरी ने बाबू साहब के हृदय का कोमल स्थान पकड़ा। वह कुछ देर चुप रहे, तत्पश्चात एक लंबी सांस लेकर बोले, भला ऐसा कौन मनुष्य होगा जिसके हृदय में संतान का मुख देखने की इच्छा ना हो, परंतु क्या किया जाए, जब नहीं है और ना होने की कोई आशा ही है, तब उसके लिए व्यर्थ चिंता करने से क्या लाभ। इसके सिवा जो बात अपनी संतान से होती वही भाई की संतान से हो भी रही है। जितना स्नेह अपनी पर होता उतना ही इन पर भी है। जो आनंद उसकी बाल क्रीड़ा से आता वही इनकी क्रीड़ा से भी आ रहा है। फिर नहीं समझता कि चिंता क्यों की जाए। अगली पंक्ति, बाबू साहब हंसकर बोले, अरे तुम भी कहाँ की क्षुद्र बातें लाई। नाम संतान से नहीं चलता, नाम अपनी सुकृति से चलता है। तुलसीदास को देश का बच्चा बच्चा जानता है, सूरदास को मरे कितने दिन हो चुके। इसी प्रकार जितने महात्मा हो गए हैं उन सबका नाम क्या उनकी संतान की बदौलत चल रहा है? सच पूछो तो संतान से जितनी नाम चलने की आशा रहती है उतनी ही नाम डूब जाने की संभावना रहती है, परंतु सुकृति एक ऐसी वस्तु है जिसमें नाम बढ़ने के सिवा घटने की आशंका रहती ही नहीं। हमारे शहर में राय गिरधारी लाल कितने नामी थे, उनके संतान कहाँ है, पर उनकी धर्मशाला और अनाथालय से उनका नाम अब तक चला आ रहा है, अभी ना जाने कितने दिनों तक चला जाएगा। अगली पंक्ति। बाबू, मुक्ति पर मुझे विश्वास नहीं, मुक्ति है किस चिड़िया का नाम? यदि मुक्ति होना भी मान लिया जाए तो वह यह कैसे माना जा सकता है कि सब पुत्र वालों की मुक्ति हो ही जाती है? मुक्ति का भी क्या सहज उपाय है? ये कितने पुत्र वाले हैं, सभी को तो मुक्ति हो जाती होगी। बाबू साहब को पत्नी के वाक्य सुनकर बड़ा क्रोध आया। उन्होंने कर्कश स्वर में कहा, न जाने कैसे हृदय की स्त्री है, अभी अच्छी खासी बैठी बच्चों से प्यार कर रही थी, मेरे आते ही गिरगिट की तरह रंग बदलने लगी। अपनी इच्छा से चाहे जो करे, पर मेरे कहने से बल्लियाँ उछलती है। न जाने मेरी बातों में कौन सा विष घुला रहता है। यदि मेरा कहना ही बुरा मालूम होता है तो ना कहा करूँगा, पर इतना याद रखो कि अब कभी इनके विषय में निगोड़े सिगोड़े इत्यादि अपशब्द निकाले तो अच्छा ना होगा। तुमसे मुझे ये बच्चे कहीं अधिक प्यारे हैं। अगली पंक्ति। मनोहर कुछ अप्रतीप सा होकर फिर आकाश की ओर ताकने लगा। थोड़ी देर बाद उससे फिर रहा ना गया। इस बार उसने बड़े लाड में आकर अत्यंत करुण स्वर में कहा, ताई मांग मंगा दो, हम भी उड़ाएंगे। इन बार इस बार उसकी भोली प्रार्थना से रामेश्वरी का कलेजा कुछ पसीज सा गया। वह कुछ देर तक उसकी ओर स्थिर दृष्टि से देखती रही। फिर उन्होंने एक लंबी सांस लेकर मन ही मन कहा, यह मेरा पुत्र होता तो आज मुझसे बढ़कर भाग्यवान स्त्री संसार में दूसरी ना होती। निगोड़ा मड़ा कितना सुंदर है और कैसी प्यारी प्यारी बातें करता है। यही जी चाहता है कि उठाकर छाती से लगा ले।